Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karan और मैं स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnetbrains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो हम लोग refraction of light पहले ही खत्म कर चुके थे और आज हम शुरू करने वाले हैं इसका अगला वाला topic, that is refraction of light. ठीक है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट को भी बहुत डिटेलिंग में आपको पढ़ाया गया था, सेम वही पैटर्न फॉलो करेंगे हम refraction of light को भी पढ़ने के लिए। ठीक है, तो बिना टाइम लगाए हुए जल्दी से जल्दी आपका शुरू करते हैं टॉपिक refraction of light. ठीक है, एक बात अगर मैं रिफ्लेक्शन की आपको बताऊं तो आपको क्लियर होनी चाहिए कि रिफ्लेक्शन में किसी भी तरह का मीडियम चेंजेस वहां पे देखने को नहीं मिलते थे। अगर लाइट रेज एयर से आ रही हैं तो रिफ्लेक्टिव इंटरफेस पे टकराने के बाद वापस कहां चली जाएंगी, एयर में ही चली जाएंगी। ठीक है, तो यहां पर किसी भी तरह का मीडियम का चेंजेस नहीं होता था in the case of reflection. ठीक है, उसके बाद जितनी स्पीड से लाइट रेज आई थी उतनी ही स्पीड से लाइट रेज चली जाएंगी, तो यहां पर कोई वेलोसिटी का भी चेंज नहीं होता। और तीसरी बात, वेवलेंथ का भी यहां पर चेंजेस देखने को नहीं मिलता है, because wavelength कहां चेंज होगी, जब मीडियम चेंज होगा। ठीक है, अगर मीडियम डेंसर हो गया तो वेवलेंथ वहां पे कम हो जाएगी, अगर वेवलेंथ बढ़ रही है मतलब ऑब्वियसली लाइट रेस कहां जा रही है, रेयरर मीडियम में जा रही है। ठीक है, लेकिन रिफ्लेक्शन में तो कोई मीडियम का चेंजेस था ही नहीं, इसलिए वहां पर आपको किसी भी तरह का चेंज देखने को नहीं मिलता है, ना ही वेवलेंथ में ना ही वेलोसिटी के अंदर। ठीक है, और फ्रीक्वेंसी तो वैसे भी क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होती है किसी वेव की, वो जब तक मैं सोर्स ऑफ लाइट को चेंज नहीं करूंगा ना तब तक उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। लेकिन अब हमको पढ़ना है रिफ्रैक्शन, जहां पर एक बात लाजमी है कि यहां पर मीडियम चेंज होगा ही होगा। ठीक है, जब इंटरफेस की आप बात करेंगे, ठीक है, मैंने सिखाया था कि इंटरफेसेस दो तरह के होते हैं, पहला होता है रिफ्लेक्टिव इंटरफेस जो कि रिफ्लेक्शन का कारण बनता है, और दूसरा होता है रिफ्रैक्टिव इंटरफेस। ठीक है, अगर आप कभी भी लाइट रेस को किसी रिफ्लेक्टिव इंटरफेस पे स्ट्राइक करवाते हो तो वो टकराने के बाद वापस निकल जाती है इनटू the same medium. ठीक है, तो वो ऐसा इसलिए हुआ because उस इंटरफेस का नेचर वाज रिफ्लेक्टिव। ठीक है, दूसरा होता है रिफ्रैक्टिव नेचर का इंटरफेस। ठीक है, अगर आपको रिफ्रैक्शन पढ़ना है तो जो इंटरफेस होगा उसका nature has to be refractive. ठीक है, रिफ्रैक्टिव में कहानी क्या है जमती है, जब लाइट रेस आकर के टकराती हैं किसी रिफ्रैक्टिव सरफेस पे तो वो लाइट रेस को अंदर आने देता है। ठीक है, अगर लाइट रेस अंदर आ गई ग्लास के या किसी भी डेंसर मीडियम के, तो हुआ क्या, लाइट रेस का मीडियम चेंज हो गया, रेयरर से कहां पे आ गई, डेंसर पे। तो मैंने हमेशा ये बात दिमाग में अटकाई आपको कि कभी भी रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन जो होता है ना वो लाइट पे डिपेंड नहीं करता है, वो डिपेंड करता है इंटरफेस के ऊपर। अगर इंटरफेस रिफ्लेक्टिव नेचर का हुआ तो वहां पे आपको रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा, अगर इंटरफेस रिफ्रैक्टिव नेचर का हुआ तो वहां पर आपको रिफ्रैक्शन देखने को मिलेगा, जो कि हमको अब देखना ही है। हमें क्या पढ़ना है अभी, रिफ्रैक्शन। तो ऑब्वियसली इंटरफेस का जो नेचर होगा that has to be that has to be refractive in nature. चलें आगे बढ़े। अब जरा ध्यान दीजिए क्या लिखा हुआ है, when a beam of light travelling in one transparent medium. अच्छा, एक और बात ना मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो भी चीजें मैं कहता हूं कि स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो, वो इंपॉर्टेंट है, वो बहुत ज्यादा लाजमी चीजें हैं। ठीक है, जैसे ही जो मैंने यहाँ पे लिख के रखा हुआ है, ये क्या होता है, कई बार हमको लगता है कि यार हमको ये टॉपिक तो आता ही है, तो अगर हम इसकी डेफिनेशन ना भी देखें तब भी हम इतने गंवार तो है नहीं कि हम उसको लिख नहीं पाएंगे। ठीक है, ऐसा बच्चों को लगता है, but the thing is that कि जब आप एग्जैक्टली लिखने के लिए बैठते हैं ना तो आपके सामने क्या है, वर्ड्स पूरे घूम जाते हैं, ठीक है, आप अपनी भावनाओं को क्या है व्यक्त नहीं कर पाते सही से, तो आपको नंबर नहीं मिल पाएंगे। The thing is that कि आपको वो स्टेटमेंट जो कीवर्ड्स है ना वो पता होने चाहिए, ताकि जब आपका आंसर आप लिखे ना तो आंसर प्रेजेंटेबल तो लगे कम से कम, ठीक है। उसके लिए मैं कह रहा हूं कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना उसको तुम कॉपी किताब में नोट कर लो। मैं हमेशा बोलता हूं कि लेक्चर में जब भी आप बैठे तो कॉपी किताब लेकर के बैठा करिए, तरीके से हर एक चीज को नोट करते हुए चलिए, ठीक है। जैसे यहां जो लिखा हुआ जरा पढ़ना, When a beam of light traveling in one transparent medium falls on another transparent medium, then a part of light gets reflected. कुछ हिस्सा जो होता है लाइट का वो तो रिफ्लेक्ट हो जाता है, डायग्राम सपोर्ट के लिए बना के रखा हुआ है, ठीक है। जब लाइट रेज आकर के टकराती है ना, तो जो लाइट रेज आ रही है ना इसको हम कह देंगे, इसको हम कह देंगे इंसिडेंट लाइट रेज। क्या बोलेंगे इसको? इंसिडेंट लाइट रेज, ठीक है। अब ये जो इंटरफेस है, इस इंटरफेस का नेचर कैसा रहा होगा? रिफ्रैक्टिव। जरा गौर करिएगा अच्छे से, ये जो इंटरफेस रहा होगा ना ये रिफ्रैक्टिव इंटरफेस रहा होगा, ठीक है। ये जो इंटरफेस रहा होगा वो रिफ्रैक्टिव इंटरफेस रहा होगा, और जो लाइट रेज आकर के स्ट्राइक करी होंगी इसको नाम दिया जाएगा इंसिडेंट लाइट रे, ठीक है। और टकराने के बाद कुछ हिस्सा यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा और बाकी हिस्सा ऐसे अंदर आ जाएगा। जिस लाइट के हिस्से ने अपना मीडियम चेंज कर लिया, भाई साहब अगर मीडियम चेंज हो रहा है तो रिफ्रैक्शन है, क्या है? रिफ्रैक्शन है। तो लाइट के साथ रिफ्रैक्शन कब होगा? जब इंटरफेस का नेचर रिफ्रैक्टिव होगा, ठीक है। तो ये जो लाइट रेज है वो रिफ्रैक्टेड लाइट रेज है, और ये जो इस तरफ चली गई वो रिफ्लेक्ट हो गई। बहुत ही कमजोर हिस्सा, बहुत ही कम हिस्सा जो था लाइट का वो रिफ्लेक्ट हो रहा है, because nature was refractive. Maximum light जो है ना वो अंदर आ गई है, जो कि यहाँ पे दिख रहा है आपको। पक्का डन, क्लियर, ठीक है, वही चीज लिखी होती है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या है, the direction of propagation of an obliquely, मतलब तिरछे में जब लाइट रेज आकर के इसे स्ट्राइक करती है ऑब्लिक, ठीक है, तो incident light that enters the other medium changes at the interface of two media. इसका मतलब ये है कि रिफ्रैक्टेड रे जो है ना, रिफ्रैक्टेड रे का जो डायरेक्शन है that basically changes after refraction. बिल्कुल सटीक बात है। अगर लाइट रे ऐसे आ रही थी, अगर कुछ चेंजेस नहीं आते डायरेक्शन में तो कायदे से लाइट रेज को ऐसे निकलना चाहिए था, बट क्या लाइट रेज ऐसे निकली? नहीं निकली, वो हल्का सा यहां बेंड हो गई ना, तो मतलब उसके डायरेक्शन में चेंज तो आ गया, ठीक है। अब ये इतनी जबरदस्त बात है, ये आपको पूरी की पूरी हेल्प करने वाली है रे डायग्राम्स को बनाने के लिए, ठीक है। अब वो बात क्या है सर, देखो बेटा, ये तुमने सुन के रखा होगा, वापस सुन लो, ठीक है। जब भी लाइट रेज ट्रैवल करती हैं रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में, तो लाइट रेज बेंड हो जाती है टुवर्ड्स the normal. ये जो मैंने बोला ये तुमने सुना है कि नहीं सुना है, ठीक है। और जब लाइट रेज ट्रैवल करती हैं डेंसर से रेयरर में, तो वो लाइट रेज बेंड हो जाती हैं अवे फ्रॉम the normal. ये जो मैंने बोला ये तुमने सुन के रखा होगा, ठीक है। लेकिन तुमको अब ये मालूम चला कि यार ये चीज जो मैंने बोली है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है डायग्राम्स को बनाने के टाइम पे, ठीक है।
चले, अब वो मीडियम क्या होता है मैं उस पर भी डिस्कशन करूंगा बाकायदा, ठीक है, डिटेल में हर एक चीज बताने वाला हूं। चलो ओके डन, ये वाली बात तो क्लियर हो गई, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन में क्या होता है भैया, मीडियम चेंज होता है, that's for sure. और रिफ्रैक्शन क्यों हो रहा है, रिफ्रैक्शन क्यों हो रहा है, because because interface जो है वो रिफ्रैक्टिव नेचर का है, वो लाइट रेस को अंदर आने देगा। जब लाइट रेस अंदर आ जाएंगी तो उसका मीडियम चेंज हो गया, ठीक है। यहां था मीडियम, मान ले एयर मान लेते हैं, और मान लेते हैं अंदर का जो मीडियम है वो ग्लास है। आई कहां से लाइट, एयर से, जा कहां रही है लाइट, ये जा रही है ग्लास में, मतलब डेंसर मीडियम में जा रही है, तो मीडियम तो चेंज हुआ ना, वही तो होता है रिफ्रैक्शन के अंदर। चलें ओके क्लियर डन, ये वाली बात तुमको बेसिक मैंने यहाँ पर इंट्रोडक्शन दे दिया है फॉर refraction of light. अब आते हैं तरीके से डेफिनेशन के ऊपर, ठीक है, कि सर ये refraction of light जो होता है इसका प्रॉपर डेफिनेशन क्या होता है। तो जो कुछ मैंने कहा था उसको क्लासी वर्ड्स में कैसे आप जमाएंगे वो ये लिखा हुआ है। Refraction of light is defined as the phenomena, refraction of light एक फिनोमेना है, defined as the phenomena of change in the path of light, of change in the path of light when it travels या फिर when it goes from one medium to another medium. जब भी लाइट ट्रैवल करती है, जब भी लाइट प्रोपोगेट करती है किसी एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में, तो वहां पे लाइट रेज जो है ना वो अपना पाथ जो है वो चेंज कर लेती है, ठीक है। जैसे यहां पर भी बहुत लाजमी था, ऐसे आ गई, जाती वो सीधे, बट क्या गई नहीं गई, उसने अपना पाथ चेंज कर लिया, ठीक है। तो जब लाइट रेज अपना पाथ चेंज कर लेती है, सो this phenomena of while going from one medium to another medium, while going from one medium to another medium, ठीक है। अदरवाइज कल को तुम मेरे को बोल दो कि सर जब आपने मिरर पढ़ाया था, जब आपने मिरर पढ़ाया था तो वहां भी तो आपने ऐसे ही बताया था कि मान लो ये मिरर है, ठीक है, तो यहां पर भी तो आपने बताया था ऐसा कि ठीक है भैया एक लाइट रेज आती है तो ये इसका आने का पाथ हो गया, लेकिन उसके बाद लाइट रेज अपना डायरेक्शन चेंज कर लेती है और फिर यहां चले आती है, ठीक है। तो क्या इसको भी रिफ्रैक्शन बोलेंगे? नहीं भाई साहब, because light rays आ कौन से मीडियम से रही है, मान ले एयर से आ रही है, ठीक है, और लाइट रेज जा भी कौन से मीडियम में रही है, मान ले एयर में ही जा रही है, ठीक है। तो यहां पे कोई भी मीडियम में चेंज आया क्या? नहीं आया, there is no change in medium. तो अगर मीडियम में चेंज नहीं आ रहा है तो आप इसको रिफ्रैक्शन नहीं कह सकते, इसको रिफ्लेक्शन कहेंगे। और अगर मीडियम में चेंज आ रहा है तो ऑब्वियसली ये रिफ्रैक्शन है। और चेंजेस कैसे आते हैं, एक बार बेंड होगी टुवर्ड्स नॉर्मल जब रेयरर से डेंसर जाएगी तो, और जब डेंसर से जाएगी रेयरर तो बेंड हो जाएगी away from the normal. It's as simple as that, ठीक है। चलो अब जो यहाँ पे लिखा हुआ है डेफिनेशन उसको सपोर्ट करने के लिए ये रहा आपके पास डायग्राम। कायदे से ऐसे हो रहा है, इंसिडेंट रे और फिर ये क्या हो जाएगा रिफ्रैक्टेड रे, एंगल आई बन जाएगा, एंगल are बन जाएगा। It's as simple as that. इतनी बात पूरी क्लियर हो गई, चलें ठीक है। अब जरा आपको लेकर के आते हैं मीडियम्स के ऊपर। मैंने पहले भी कहा था कि मैं पहले मीडियम्स के बारे में आपसे बात करूंगा, because refraction का सबसे की पॉइंट क्या होता है कि जब भी लाइट के साथ रिफ्रैक्शन होगा तो लाइट रेज अपना मीडियम चेंज करने वाली हैं, किसी एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में जाने वाली हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि एक बार जरा जान पकड़ लो कि मीडियम क्या है, ठीक है, मीडियम समझ लो कि मीडियम क्या होता है। तो मीडियम बेसिकली सराउंडिंग जहां पे लाइट रेज ट्रैवल कर रही है, लेकिन ऑप्टिक्स के टर्म्स में ना मीडियम को बांटा गया है दो तरह से, ठीक है।
पहला होता है रेयरर मीडियम और दूसरा होता है डेंसर मीडियम। और ये जो क्लासिफिकेशन है ये दरअसल कंपेरेटिव क्लासिफिकेशन है, ठीक है। मतलब अगर मैं देखो, अगर तुमको ये ब्रॉडली समझना है कि डेंसर क्या है तो वो ठोस वाला मटेरियल, ठीक है, और अगर रेयरर है तो मतलब कम ठोस है वो, ठीक है, उतना टफ नहीं, उतना रिजिड नहीं है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें नॉर्मल भाषा में, अगर मैं आपसे एयर की बात करूं और वाटर की बात करूं, ठीक है, समझना अच्छे से, अगर मैं एयर की बात कर रहा हूं और वाटर की बात कर रहा हूं, कॉमन सेंस अप्लाई करो और मुझे बताओ एयर में और वाटर में कौन डेंसर है? पक्का, ठीक है, एयर में और वाटर में कौन डेंसर है? आंसर क्या है? वाटर, ठीक है, वाटर ज्यादा डेंसर है as one compare to air, सही बात है, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि आप रट लो कि वाटर ही डेंसर है, क्यों? Because यहां पे मैंने कंपेयर किया था वाटर को एयर से, तब जाकर के पल्ले पड़ा कि हाँ ठीक है चलो वाटर जो है वो डेंसर है। लेकिन अगर अगले ही पल मैं बोलता हूं कि वाटर में और ग्लास में कौन डेंसर है, तो जरा दिमाग चमकाइए, वाटर में और ग्लास में कंपेयर करोगे ना तो वहां पे ग्लास निकल जाएगा भाई साहब डेंसर, और वाटर अब डेंसर नहीं रहा, ठीक है, उसकी किंगशिप जो थी वो सिर्फ एयर के साथ थी। जब एयर से कंपेयर करेंगे तो भाई जो वाटर था वो डेंसर निकल रहा था, ठीक है, लेकिन वाटर को ग्लास से कंपेयर करूंगा तो वाटर बन गया रेयरर, ठीक है। तो ये जो रेयरर वाला मामला है और जो डेंसर वाला मसला है, ये जो पूरा होता है ये कंपेरिजन होता है, ठीक है, ये कंपेरेटिव फैक्टर्स होते हैं कि वाटर और एयर में वाटर डेंसर है, लेकिन वाटर और ग्लास में फिर ग्लास डेंसर है, तो वाटर क्या है, फिर वाटर वहां पे रेयरर मीडियम बन गया, पक्का डन। चलो तो यहां पे वही लिखा हुआ है, there are basically two types of mediums, वो भी कंपेरेटिव क्लासिफिकेशन है, comparatively, that is rarer medium and denser medium. और जो मैंने अभी आपको कहानी बताई वाटर एयर वाले कंपैरिजन की और वाटर ग्लास वाले कंपैरिजन की, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया आपके लिए। तो इसलिए मैं कहता हूं कि तरीके से कॉपी किताब लेके बैठा करो और साथ साथ मेरे लिखते हुए चला करो, पूरा कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और कुछ भी डाउट अगर रहे तो कमेंट में डाल दिया करो, ठीक है, मैं उसको डिस्कस करूंगा, पक्का करूंगा, पक्का, ठीक है, वो तो एकदम डन सीन है। तो भाई साहब इस बात को दिमाग में अच्छे से डाल लीजिएगा, ठीक है। और आपको लेक्चर की जो लेंथ होती है ना वो हल्की सी लंबी लग सकती है, but the thing is that कि आप दस सोर्सेस से पढ़ेंगे तब जाके आपको इतना समझ में आए। इससे बेटर है एक सोर्स, भले ही वहां पे आपको इस वाले सोर्स में अगर आपको ना लेंथ अगर किसी लंबी लग रही है लग, लग रही है तो वो इसलिए हो रहा है, वो सिर्फ इसलिए हो रहा है because बहुत डेप्थ में जा रहा है, ठीक है। चलिए अब जरा गौर करिए, तो वाटर को जब कंपेयर किया कहां से, एयर से, तो वाटर डेंसर निकला। जब वाटर को कंपेयर करा किससे, ग्लास से, तो water becomes rarer. It's as simple as that, ठीक है। तो आपको अभी क्या बताया, डेंसर और रेयरर का मसला बताया। अब जरा यहां पे गौर करेगा, यहां पे प्रॉपर रिफ्रैक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है यहां पे? Proper refraction. अब जरा उसको देखो अच्छे से, कहीं से भी मान लो, मान लो लाइट रेज यहां से आ रही है या मान लो लाइट रेज यहां से आ रही है, ठीक है। अच्छा ये तो रे डायग्राम नहीं है ना, ये कोई रे डायग्राम नहीं है, ये बाकायदा ये रियल लाइफ पिक्चर है, ठीक है। एक ग्लास स्लैब रखा होगा, लाइट आई, ऐसे बेंड हो गई, ऐसे बेंड हो गई, ठीक है।
लेकिन जब आप रे डायग्राम्स बनाते हैं ना तो वहां पे आपको एरो बनाना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि तब आपको पल्ले पड़ता है कि हाँ भैया लाइट कहाँ से, जैसे यहाँ पे क्या है, मैं बोल दूं लाइट यहाँ से आई तुम मान लोगे, मैं बोल दूं लाइट यहाँ से आई फिर ऐसे निकल गई तुम भी मान लोगे। तो अभी हम श्योर नहीं कि लाइट एग्जैक्टली कहाँ से आई थी, because इसमें हमको लाइट का सोर्स दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। लेकिन रे डायग्राम्स बनाने के टाइम पे इस बात का बहुत खास ख्याल रखिएगा कि एरोज जो होते हैं, एरोज बनाने पड़ेंगे आपको, ठीक है। मान लो लाइट ऐसे आ रही है, ठीक है, तो जब लाइट रेज ऐसे करके स्ट्राइक कर रही है ना, ऐसे करके लाइट रेज स्ट्राइक कर रही है और फिर ऐसे निकल गई, चलेगा आपको, ठीक है। अब मैंने क्या कहा था आपको, नॉर्मल तो बनाओ, क्या बनाओ पहले, नॉर्मल, ठीक है भाई। जब लाइट रेज आकर के यहां पे स्ट्राइक करेगी ना, नॉर्मल का मतलब होता है परपेंडिकुलर, किसके परपेंडिकुलर, गिवन सरफेस के परपेंडिकुलर, ठीक है। तो लाइट रेज जैसे आ गई, तो अब लाइट रेज आप देख रहे हैं एक बात, लाइट रेज ट्रैवल कर रही है फ्रॉम रेयरर टू डेंसर, ठीक है। आर लिख रहा हूं मतलब रेयरर, डी लिख रहा हूं मतलब डेंसर, वापस आर लिख रहा हूं मतलब रेयरर, ठीक है। लाइट रेज आ रही है रेयरर से डेंसर में, तो आपको दिख रहा है कि लाइट रेज हल्का सा हल्का सा झुक गई है टुवर्ड्स the normal, ठीक है। और जब लाइट रेज यहां से बाहर निकल रही है तो इस इंटरफेस पे आपको प्लॉट करना पड़ेगा नॉर्मल, ये रहा इसका नॉर्मल। जब लाइट रेज यहां से निकल रही है तो डेंसर से रेयरर है, तो लाइट रेज बेंड हो गई है away from the normal, it's as simple as that, ठीक है। तो ये वाला बेसिक फंडा होता है, इसको भी तरीके से तरीके से छाप लेना, ठीक है, मतलब एटलीस्ट स्क्रीनशॉट तो ले लेना है इसका, ठीक है, डायग्राम का। और बाकी जो कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ है वो तो मेरे ख्याल से उम्मीद करता हूं मैं कि आप लोग मेरे साथ साथ लिखते हुए ही चल रहे होंगे। चलें चलें आगे बढ़े। तो मीडियम दो तरह के हो गए भाई साहब, मीडियम हो गए दो तरह के, पहला हो गया रेयरर मीडियम, दूसरा हो गया डेंसर मीडियम। और मीडियम को समझना रिफ्रैक्शन को समझने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, because refraction में क्या होता है, मीडियम चेंज होता है, ठीक है। यहां देखो कहां से आया, रेयरर से, कहां चला गया डेंसर, मीडियम चेंज हो गया। डेंसर से आया, कहां चला गया रेयरर, मीडियम चेंज हो गया। That is the sole thing of refraction, ठीक है। चले ओके डन। तो मीडियम अपने पास हो चुके हैं दो तरह के। अब यहां पे रिफ्रैक्शन को समझने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट दो की रूल्स होते हैं उनकी जरा बात कर ली जाए। सर पहला की रूल क्या लिखा हुआ है, when light rays travels from rarer medium to denser medium then it bends towards the normal. क्या ये हमारे लिए कोई बहुत नई बात है? बिल्कुल नहीं, हमने अभी उसी पर तो बात करी है कि जब लाइट रेज ट्रैवल करती हैं फ्रॉम रेयरर टू डेंसर तो वो बेंड हो जाती हैं टुवर्ड्स the normal, यहां पे बताया था, ठीक है। और उसके बाद जब लाइट रेज ट्रैवल करेंगी from denser to rarer then it will bend away from the normal. तो ये गेम, ये पूरा की रूल है रिफ्रैक्शन को समझने के लिए और रिफ्रैक्शन से रिलेटेड रे डायग्राम्स को बनाने के लिए। चलें ठीक है, तो ये आपके लिए लिख दिया, तो इसको भी आप तरीके से छाप लीजिएगा because ये बहुत जबरदस्त फंड है। पूरा बेसिक से कवर अप करते हुए चल रहा हूं because होता क्या है, टेंथ का फिजिक्स और ट्वेल्थ का फिजिक्स कनेक्टेड है काफी हद तक। तो जिन लोगों से परेशानियां हो गई थी, जिन लोगों को दिक्कतें आ गई थी क्लास टेंथ को पढ़ने के लिए, या तो टीचर अच्छे नहीं मिले होंगे, या तो मान लीजिए कि आपने खुद से ही पढ़ाई नहीं करी होगी, जो कि मेजॉरिटी ऑफ केसेस में ये दूसरा वाला केस हुआ होगा। तो उस केस में भी आपको ये डरने की जरूरत नहीं है कि सर हमारा टेंथ तो पूरा बर्बाद था, अब क्या हमारा ट्वेल्थ भी ऐसा ही बर्बाद हो जाएगा? कतई नहीं होगा, ठीक है। Because जो भी टॉपिक्स, जो भी चीजें वहां से कनेक्टेड हैं कक्षा दसवीं से, ठीक है, मैं वो भी आपको क्लियर करते हुए चलूंगा। तो मैंने हमेशा कहा है कि मैं एकदम बॉटम से टॉप लेवल तक आपको पूरा ट्रैवल करवाऊंगा, ठीक है। आपको बस बने रहना है, तरीके से नोट करते हुए चलना है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब जो बताया उसको यहां पे दिखा भी दिया मैंने, ठीक है। यहां वही तो हो रहा है, ये रहा नॉर्मल, दिख रहा है ये हल्का हल्का लाइन, नॉर्मल कोई लाइट रे नहीं होता है, पहली बात तो ये, ठीक है। तो नॉर्मल बस एक लाइन हमने डाल दी है ताकि हमको रेफरेंस सेट हो जाए कि हाँ भैया एंगल कहाँ से लेना है। तो एंगल लेना होता है नॉर्मल के रिस्पेक्ट में, ठीक है। चले, तो लाइट रेज आई, अब ये डेंसर में गई तो बेंड हो गई टुवर्ड्स the normal. उसके बाद लाइट रेज यहां जा रही है, बाहर निकल रही है तो बेंड हो जाएंगी अवे फ्रॉम the normal, ठीक है। और ये जो हिस्सा यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, इसे कहा जाता है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। मैं क्या बोलता हूँ, इसको बस अभी लिख लेना, ठीक है, बाकी इसको डिटेल में तो मैं आज ही करवाने वाला हूँ, ठीक है। चले अब आ जाते हैं रिफ्रैक्शन के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। ये इंपॉर्टेंट इस लहजे से है because जब आप रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं ना, तो जो क्लासी टर्म्स आपको नजर आते हैं उसके अंदर, उसमें से पहला क्लासी टर्म ये रहा आपके सामने, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स और रिफ्रैक्शन पर बेस्ड डेरिवेशंस की थ्योरी को परफॉर्म करने के लिए आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का नॉलेज तो होना लाजमी है, ठीक है। अब ये सर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, ठीक है, ये मैंने बाकायदा यहाँ पे लिख करके रखा हुआ है। तो पहले आप जरा बस ये समझ लीजिए कि आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को भी समझने के लिए जो प्री रिक्विजिट चाहिए, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को समझने के लिए जिस चीज की नॉलेज आपको पहले से होनी चाहिए वो होनी चाहिए velocity of light in different mediums, ठीक है। अब सर ये क्या बोला आपने, velocity of light in different mediums, तो जरा सुनो अच्छे से। देखो, अगर मान लो मान लो कि जिस रूम में अभी तुम बैठे हुए हो, ठीक है, अगर तुमको वहां पे एक कोने से दूसरे कोने तक अगर दौड़ लगानी है, ठीक है, तो तुम भग जाओगे। मान लो तुमको लग गया कितने मैक्सिमम, अगर चार सेकंड मान लेते हैं, ठीक है, कितना लग गया, चार सेकंड लग गया। लेकिन अगर इसी कमरे में इसी कमरे में जहां पे अभी तुम बैठे हुए हो, ठीक है, अगर उसी कमरे में ना पानी भर गया है घुटने तक, ठीक है, अब मैं बोलता हूँ बेटा आप दौड़ लगा दो, ठीक है, तो अब तुमको उतना ही डिस्टेंस ट्रेवल करने में अब चार सेकंड नहीं लगने वाला, तुमको समय अब ज्यादा लगने वाला है। क्यों? Because अब जो मीडियम है वो डेंसर हो गया है, वो तुमको इतने आराम से अलाउ नहीं कर रहा है पास थ्रू करने के लिए। आया आपको समझ? तो बेसिक पॉइंट क्या है कि अगर मीडियम, सुनना अच्छे से, अगर मीडियम डेंसर हो जाता है तो वहां पे तुम्हारी स्पीड जो है ना वो कम हो जाएगी। Same goes with light as well, ठीक है। इसका न्यूमेरिकल अप्रोच भी होगा, ठीक है, तो वो भी मैं करवा दूंगा, लेकिन अभी बेसिक आइडिया सेट करने के लिए दिमाग में तुमको बता रहा हूं कि जैसे डेंसर मीडियम में तुम्हारी स्पीड कम हो गई, same happens with light as well, ठीक है। अगर मीडियम डेंसर हो जाता है तो वहां पे लाइट की जो स्पीड होती है वो भी कम हो जाती है। क्या बोला मैंने? अगर मीडियम डेंसर हो गया तो वहां पर लाइट की स्पीड जो है वो भी कैसी हो जाती है, कम हो जाती है। तो एग्जैक्टली अलग अलग मीडियम्स में क्या होता है, देखो कुछ मीडियम ज्यादा डेंसर होंगे, कुछ मीडियम थोड़े कम डेंसर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग मीडियम्स की डेंसिटी होने वाली है, जिसकी वजह से हर मीडियम में ऑलवेज हर मीडियम में जो लाइट की स्पीड है ना वो चेंज होने वाली है। तो कौन से मीडियम्स में लाइट की स्पीड क्या होगी, because mediums तो लाखों करोड़ हो जाएंगे, ठीक है। अब हमको फोकस करना है मेजरली चार तरह के मीडियम्स के ऊपर। तो मैं आपको वहां पर स्पीड ऑफ लाइट जो है उसका डेटा पूरा दिखा देता हूं, ध्यान दीजिएगा अच्छे से। Speed of light in different mediums, because भाई साहब ये चीज अभी काम आने वाली है आपको बहुत दबा करके। तो speed of light in different mediums, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा अच्छे से, ठीक है। हमें किस पर फोकस करना है, हमें फोकस करना है speed of light in vacuum. भाई साहब सबसे रेयरर मीडियम, ठीक है, मतलब वैक्यूम से रेयर तो कुछ होगा ही नहीं। वैक्यूम का मतलब क्या, सन्नाटा, कुछ भी नहीं है भाई साहब, एयर ही नहीं है, ठीक है। वहां से एयर भी सोख ली गई है, बाहर खींच ली गई है, तो यहाँ पे अब जो बचा वो सन्नाटा बचा, कुछ नहीं बचा यहाँ पे, वैक्यूम बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, वैक्यूम से अगर मैं हल्का सा डेंसर मीडियम लूं तो ऑब्वियसली वो एयर होगा, यहां पर बहुत सारी गैसेस होती है ना, ठीक है। तो अब वो वैक्यूम जितना रेयरर मीडियम तो रहा नहीं, ठीक है। तो वैक्यूम में और एयर में अगर कंपेयर करें तो air is slightly denser when compare to vacuum, ठीक है। उसके बाद वाटर ले लेते हैं भाई साहब, एयर से हल्का सा और डेंसर मीडियम क्या आ गया, वाटर, और वाटर से हल्का सा डेंसर मीडियम क्या आ गया, ग्लास। तो speed of light in different medium, तो पहले हम देख रहे हैं speed of light in vacuum, फिर चेक करेंगे एयर में, फिर चेक करेंगे वाटर में, फिर चेक करेंगे ग्लास में, ठीक है। अब जरा गौर करना, बड़े इत्मीनान से ध्यान दीजिएगा। देखिए बेटा, जैसे जैसे मीडियम डेंसर हो जाता है ना, तो वैसे वैसे वहां पर जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है वो कम हो जाती है। क्या बोला मैंने, मीडियम अगर डेंसर हो गया तो वेलोसिटी ऑफ लाइट क्या हो गई, कम हो गई। अब जरा गौर करना, वैक्यूम में जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है ना वो होती है बहुत ही तगड़ी, three into ten to the power eight metre per second. पक्का ये तुमने सुन के रखा होगा पक्का, ठीक है। अच्छा एक और चीज, कांस्टेंट है, इसको ना सी से किया जाता है रिप्रेजेंट, स्मॉल सी से यूजुअली, ठीक है। तो वैक्यूम में स्पीड क्या होती है, three into ten to the power eight metre per second, और इसको हम करेंगे वैसे रिप्रेजेंट सी से कर देंगे, ठीक है। उसके बाद जब एयर में निकालनी है वेलोसिटी, जरा गौर करिएगा, एयर में अब एयर हो गया हल्का सा डेंसर मीडियम, ठीक है। अगर मीडियम डेंसर हो जाएगा तो यहाँ पर वेलोसिटी ऑफ लाइट जो है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जरा सा ही कम होता है, तो two point nine nine seven nine, भाई साहब इतना बारीक, ठीक है, ten to the power eight, two point nine nine seven nine ten to the power eight metre per second. But इसको अप्रोक्सीमेटली इसको अप्रोक्सीमेटली आप क्या मान लेंगे, अरे three into ten to the power eight metre per second ही मान लोगे ना, अप्रोक्सीमेटली किसके बराबर है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं वाटर की, ठीक है। अगर वाटर में स्पीड ऑफ लाइट देखी जाए तो two point two five ten to the power eight metre per second, because water थोड़ा सा और डेंसर मीडियम हो चुका है, तो वहां पे लाइट की वेलोसिटी थोड़ी सी और कम हो जाएगी।
और आखिरी बात कर लेते हैं सर ग्लास के बारे में। तो ग्लास में जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है वो होती है two into ten to the power eight metre per second. It's as simple as that, ठीक है। तो ये रहा आपके पास speed of light in different mediums. ऐसे बहुत सारे मीडियम्स होते हैं, अल्कोहल हो जाएगा, उसके बाद लिक्विड में कुछ भी ले लो, ठीक है, कुछ भी ले लो, तो वहां पर लाइट की वेलोसिटी डिफरेंट डिफरेंट होने वाली है, लेकिन हमको इन चारों पर ही फोकस करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लिख लिया आप लोगों ने इसको पक्का? Three two one ready go done. चलो हो गया पक्का, चलो आगे बढ़ते हैं। बेटा याद रखना, अभी पूछ लूंगा इसको, ठीक है। चले आगे बढ़े। अब मैंने क्या कहा था कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को पढ़ने का जो प्री रिक्विजिट है वो था velocity of light in speed of light in different different mediums, ठीक है। चार इंपॉर्टेंट थे, वो मैंने आपको चारों लिखवा दिए, ठीक है। अब बात कर रहे हैं एग्जैक्टली कि होता क्या है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो देखो क्या है refractive index of a medium. एक और बात समझ लो, बताऊं क्या, अगर मैं तुमसे पूछ लूं ना कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू क्या है, सिर्फ अगर ये क्वेश्चन पॉइंट ब्लैंक पूछ लूं कि what is the value of refractive index, तो सर ये सवाल जो है वो अधूरा सवाल है, ठीक है। ये सवाल अधूरा क्यों है? Because refractive index जो होता है ना, ये हमेशा हमेशा डिफाइंड होता है फॉर अ पर्टिकुलर मीडियम, ठीक है। मतलब अगर कोई सवाल पोस्ट करने वाला आपसे क्वेश्चन अगर पूछ रहा है कि what is the refractive index, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को किसी मीडियम का पूछ सकते हैं, ऐसे ही पॉइंट ब्लैंक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं पूछा जा सकता, ठीक है। तो refractive index of a medium हमेशा गौर करिएगा, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा किसी मीडियम का पूछते हैं। तो refractive index of a medium obviously is defined as the ratio. अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब इतना कुछ टफ नहीं है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बस एक रेशियो है, ठीक है। किसका रेशियो है? तो ratio of speed of light in vacuum, okay, speed of light in vacuum तो हम जानते हैं, सी से करेंगे रिप्रेजेंट, और three into ten to the power eight metre per second इसकी वैल्यू होने वाली है, ठीक है। अच्छा ठीक है, रेशियो है speed of light in vacuum का किसके साथ रेशियो है? तो to the speed of light in that particular medium. अच्छा अच्छा अच्छा, उस मीडियम का जिस मीडियम का इंडेक्स पूछा हुआ है, आया समझ? तो refractive index is defined as the ratio of velocity of light in vacuum obviously upon velocity of light in that particular medium, जिस पर्टिकुलर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछा गया था, ठीक है, पक्का डन। तो बस एक रेशियो होता है और कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहां पे क्या लिखा हुआ है? अच्छा एक और चीज, एक काम करता हूं, फॉर्मूला लिख देता हूं यहाँ पहले ही, ठीक है भाई। अभी हमें क्या समझ में आया कि अगर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू से करेंगे, इस सिंबल को बोलेंगे म्यू, म्यू एम यू, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर किसी मीडियम का आपको अगर निकालना है ना, ठीक है, एक बार जरा ये देख लो एक बार अच्छे से कि अगर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी मीडियम का अगर आपको निकालना है तो ये क्या हो जाएगा, velocity of light in vacuum upon velocity of light in that particular medium. तो पहले जरा इसी को अच्छे से नोट करो, फिर इसमें आगे बढ़ते हैं। चलें ठीक है, फिर अब जरा ये फॉर्मूला जो था लिख लिया जाए इसको। देखो बेटा, refractive index of a medium is defined as क्या लिखा हुआ है, velocity of light in vacuum बोले तो सी, अपॉन नीचे क्या लिखा हुआ है, velocity of light in that particular medium बोले तो वी, ठीक है। ये वाली बात आपको समझ में आ गई है, पक्का डन है, पूरा क्लियर है पूरा। अब जरा गौर करना एक और चीज, अगर कोई आपसे पूछ ले कि what is the unit of refractive index, क्या होगा यूनिट? देखो ऊपर क्या आ रहा है velocity metre metre per second, नीचे भी क्या आ रहा है वेलोसिटी मीटर पर सेकेंड, तो unitless. This is a unitless quantity, ठीक है। तो जैसे मैंने इसको पढ़ाने के टाइम पे आपसे कहा था कि जब आपको निकालना होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो वो हमेशा हमेशा डिफाइंड होता है for any given particular medium. तो यहाँ पे अब अलग अलग मीडियम्स का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उसकी वैल्यूज क्या क्या होंगी, अब जरा आपको उसके ऊपर लेकर के चलते हैं, ठीक है। मैं पहले दिखाता हूं आपको। देखो चार मीडियम्स थे जिन पे हमें फोकस करना है, हम उनकी ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू निकाल देते हैं, ठीक है। तो values of refractive index, values of refractive index, अब हम निकालने वाले हैं वैल्यूज ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो पहले हम जरा निकालते हैं वैक्यूम का, ठीक है। तो आपको बेसिक फॉर्मूला पता होना चाहिए कि refractive index of any given particular medium is defined as the ratio of velocity of light in that velocity of light in vacuum upon velocity of light in that particular medium. पक्का? चलो भाई लोग जरा गौर करना। अब आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है फॉर एग्जाम्पल वैक्यूम का, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये ये हो जाएगा velocity of light in vacuum, numerator तो फॉर्मूला वाइज ही फिक्स था, अपॉन नीचे क्या आ जाएगा velocity of light in that particular medium. जिस मीडियम का आपको इंडेक्स निकालना है, किसका निकालना है, वैक्यूम का निकालना है, तो ये रहा। कितना आंसर आ गया वन, यूनिट लेस क्वांटिटी होती है, ठीक है। उसके बाद आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है मान लीजिए एयर का, ठीक है। तो बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, velocity of light in vacuum upon नीचे क्या आ जाएगा velocity of light in that particular medium. इस बार मीडियम क्या है, एयर है, तो अगर एयर है तो एयर में लाइट की वेलोसिटी क्या होती है two point nine nine seven nine ten to the power eight metre per second. जब इसको आप सॉल्व आउट करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा वन पॉइंट तीन बार जीरो और आ जाएगा थ्री, ठीक है। अब भाई साहब इसको आप अप्रोक्सीमेटली क्या आंसर कोट करेंगे, आप आंसर कोट करेंगे वन, ठीक है। उसके बाद तीसरी बात, आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है वाटर का, तो ये क्या हो जाएगा velocity of light in vacuum, मतलब three into ten to the power eight upon नीचे क्या आ जाएगा velocity of light in that particular medium, मतलब वाटर में इंडेक्स की वो वेलोसिटी क्या होती है two point two five ten to the power eight metre per second. Solve करेंगे तो आंसर आएगा इसका one point three three. Numerical solve करने के टाइम पे you can obviously take four by three, तो उससे कैलकुलेशन जरा सिंपल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद चौथा, अगर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है ग्लास का, तो velocity of light in vacuum upon नीचे क्या हो जाएगा velocity of light in glass. जैसे आप इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, जिसको अगर आप चाहें तो फ्रैक्शन में लिख सकते हैं बाकायदा से three by two. It's as simple as that, ठीक है। ये आपके सामने चार रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस की वैल्यू लिख दी है, रिफ्रैक्टिव इंडाइसेस की वैल्यू लिख दी है चार अलग अलग मीडियम्स के लिए। अब जरा एक बात पे आप गौर करिएगा, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जिस ऑर्डर में मैंने इसको लिखा है ना, ये रेयरर से डेंसर का ऑर्डर है, ठीक है। रेयरर कौन है, वैक्यूम, उससे जरा डेंसर कौन है, एयर, जरा डेंसर कौन है, वाटर, जरा और डेंसर कौन है, ग्लास, ठीक है। अब आपने एक बात नोट करी, जैसे जैसे मीडियम डेंसर होते जाता है तो वैसे वैसे उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू भी बढ़ती जाती है। पक्का डन। इस बात को कहीं नोट कर लो अच्छे से कि अगर मीडियम ज्यादा डेंसर है तो उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज्यादा है, ठीक है। तो इसको मैं लिख देता हूं यहां पे यार, more the value of refractive index, more the value of refractive index of a medium, more the value of refractive index of a medium, more denser the medium will be, more denser the medium, इसको नोट कर लेना बेटा अच्छे से, more denser the medium will be। तो मीडियम जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा किसी मीडियम का उतना ज्यादा डेंसर हो जाएगा वो particular medium. It's as simple as that. इस बात को दिमाग में अटका लो, ठीक है। अच्छा एक और बात होती है, अगर मीडियम ज्यादा डेंसर है ना तो उसके अंदर लाइट रेस की बेंडिंग भी ज्यादा होती है, ठीक है। अगर मीडियम कम डेंसर है, मतलब हल्का हल्का रेयरर है, तो उसके अंदर लाइट रेस की बेंडिंग भी हल्की सी होती है, ठीक है। तो कितनी ज्यादा बेंडिंग होगी ये दरअसल डिपेंड करता है कि मीडियम कितना ज्यादा डेंसर है, ठीक है। तो इसमें एक और बात लिख ही लेते हैं यहाँ पे, more denser, more denser the medium is, more the light will bend, more the light will bend। तो मीडियम अगर ज़्यादा डेंसर है तो वहां पे लाइट की बेंडिंग भी ज़्यादा होगी। उसके बाद अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज़्यादा है तो मीडियम ज़्यादा डेंसर होगा, ठीक है। ये जो दो चीज़ें यहाँ पे लिख करके रखी हुई है ना, इसको भी आप कहीं ऐसे खोपचे में अच्छे से लिख लेना, ठीक है। चलें भाई लोग, रेडी डन, पक्का, इसको नोट कर लो पहले तो, ठीक है। Three two one ready go done, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की कायदे से सारी वैल्यूज और उसको सपोर्ट देने के लिए स्टेटमेंट, ठीक है, हो गया है। चलो आगे बढ़ेंगे, क्लियर कर दें। Three two one ready go done. Screenshot चाहिए या फिर कॉपी किताब लेके बैठा करो यार, तरीके से नोट करते हुए चला करो, ठीक है। अब जरा हम बढ़ते हैं इसके अगले वाले टॉपिक के ऊपर। यह आ गया है refraction of light का थ्री लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है। उन पर डिस्कशन तो कर लिया था, बस एक बार जो ये तीसरा वाला पॉइंट होगा ना, इसे स्नेल्स लॉ कहा जाता है, ठीक है। ये आपने ये टर्म तो सुना होगा, नाम सुना होगा भाई का, स्नेल्स लॉ, ठीक है। तो बात करेंगे इसके बारे में तरीके से, लेकिन एक बात आपने नोट करी, इन चीजों के अंदर ये म्यू आ रहा है। म्यू का मतलब क्या होता है? म्यू का मतलब क्या होता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। इसलिए मैंने आपको पहले क्या पढ़ा दिया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ताकि अब जो लॉ होगा ना वो जबरदस्त तरह से दिमाग में अटकेगा, ठीक है। चले ओके, आगे बढ़े।
तीन लॉज जो हैं उसमें पहला वाला लॉ क्या हुआ है, बहुत नॉर्मल सी बात है, बस वो लिखने का तरीका मैटर करता है। मैंने बोल के रखा हुआ है कि चीजें आप सब समझ जाएंगे, ठीक है, चीजें आप सब समझ जाएंगे, बट रिप्रेजेंट करने का तरीका क्लास ट्वेल्थ में है अब, ठीक है, बोर्ड एग्जाम्स हमारे ऊपर है, तो हमको सिर्फ जो लिखने का तरीका होता है ना वो बहुत अच्छे से आना चाहिए, ठीक है, तब जाके आंसर बनता है प्रेजेंटेबल, और फिर तो मार्क्स मिलते हैं ना भाई, क्यों नहीं मिलेंगे मार्क्स, ठीक है। चलो क्या लिखा हुआ है, whenever light goes from one medium to another medium the frequency of light and the phase of light do not change, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ फेज जो है वो चेंज नहीं होता है। However the velocity of light and the wavelength of light changes, ठीक है, लाइट की वेलोसिटी और लाइट का वेवलेंथ जो है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। अब वेलोसिटी क्यों चेंज होता है वो तो मैंने बता दिया। रिफ्रैक्शन में क्या होता है, मीडियम चेंज होता है, क्या बताया मैंने, रिफ्रैक्शन में क्या होता है, मीडियम चेंज होता है। अगर मीडियम अलग हो गया, मीडियम चेंज हो गया, तो अब उस पर्टिकुलर मीडियम में लाइट की वेलोसिटी कुछ और होने वाली है, इस लिहाज से वेलोसिटी जो है वो चेंज होना लाजमी है। अब वेवलेंथ कैसे चेंज होगी मैं बता रहा हूं इसके बारे में अभी थोड़ी देर में बस, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, the incident ray, the refracted ray and normal to the interface at the point of incidence. मतलब यहां जरा गौर करना, देखो भाई ये इंटरफेस है, मान लो ये पूरा कायदे से क्या है, डेंसर मीडियम है, मान लो ये पूरा कायदे से क्या है, डेंसर मीडियम है, ठीक है। ये जो आ रही है इंसिडेंट रे, यहां स्ट्राइक करी, यहां बनेगा नॉर्मल, और लाइट रेस को निकलना था सीधे, बट लाइट रेस बेंड हो जाएंगी टुवर्ड्स the normal, ठीक है। तो यहां पे होता क्या है, इंसिडेंट रे, नॉर्मल और refracted ray all lies in the same plane, वही लिखा हुआ है दूसरे वाले पॉइंट के अंदर, ठीक है। दूसरे वाले पॉइंट को सपोर्ट करने के लिए ये वाला डायग्राम बना लो फट से, बन गया होगा, चलो ठीक है डन। बाकी और भी कहूंगा क्लियरली, ठीक है। अब ये वाली बात पक्का समझ में आ गई है। चलो अब उसके बाद जो पहला वाला पॉइंट था ना, जरा उस पर एक बार ध्यान देना कि ये वेवलेंथ एग्जैक्टली चेंज होगी ना तो क्या फॉर्मूला बनने वाला है, आपको जरा उसके ऊपर लेकर के आते हैं, ठीक है। तो हल्का सा पहले आपको कॉन्सेप्ट ऑफ वेव समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा? कॉन्सेप्ट ऑफ वेव, ठीक है, या important terms related to wave, ठीक है। जब आप वेव की बात करेंगे, मान लीजिए एक्स एक्सिस, ठीक है, जब आप पूरे कायदे से वेव की बात करेंगे ना तो वेव ऐसे बनने वाली है, ठीक है, ऐसे बढ़ता रहेगा, ठीक है। इस तरह के वेरिएशन को नाम दिया गया है साइन्यूसोइडल वेरिएशन, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा अच्छे से, यहां पे ना पहला क्रस्ट और दूसरे क्रस्ट के बीच में जो दूरियां आती हैं, इन दूरियों को कहा जाता है वेवलेंथ लैम्डा, ठीक है। वैसे ही पहले ट्रफ और दूसरे ट्रफ के बीच में जो दूरियां आती हैं इसको भी कहा जाता है लैम्डा। लैम्डा रिप्रेजेंट्स वेवलेंथ, ठीक है, एक वेव की लेंथ मतलब लैम्डा, ठीक है। या कायदे से ये जो पूरा जा रहा है ना ऐसे ऐसा, ठीक है, इसको अपन कह सकते हैं कि हाँ भैया ये क्या है तुम्हारे पास, ये तुम्हारे पास है वेव की लेंथ, ठीक है, ये जो पूरा जा रहा है ऐसे, आ गया समझ, ठीक है, ये हो गया वेवलेंथ, ठीक है। अब दूसरे पॉइंट पर जरा आ जाओ। दूसरा पॉइंट होता है फ्रीक्वेंसी के बारे में, ठीक है। अब ये फ्रीक्वेंसी क्या होती है, तो फ्रीक्वेंसी होती है number of complete wave cycles that passes through a point in one second, ठीक है। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने यहां पर ना एक पॉइंट ले लिया है, मान लो फॉर एग्जांपल कि मैंने यहां पर एक पॉइंट ले लिया है, पॉइंट पी, ठीक है। और मेरे को समझ में आई एक बात कि एक सेकंड में इस पर्टिकुलर पॉइंट से चालीस वेव पास कर रही है। क्या बोला मैंने, एक सेकंड में इस पर्टिकुलर पॉइंट पी से चालीस कंप्लीट वेव पास हो रही है, तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, चालीस, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी को एफ से कर दो रिप्रेजेंट, ठीक है, या कभी कभी कुछ लोग इसको न्यू से भी करते हैं, ठीक है। तो इसे कहा जाता है फ्रीक्वेंसी। क्या कहा जाता है, फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है, number of complete wave cycles that passes through a point in one second, ठीक है। अब इसकी यूनिट क्या होगी, तो फ्रीक्वेंसी की जो यूनिट होती है ना वो होती है हर्ट्ज, एच जेड, ठीक है। मतलब अगर एक पॉइंट से एक सेकंड में चालीस वेव पास करी तो इस वेव की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, चालीस हर्ट्ज हो गई, चालीस हर्ट्ज हो गई, ठीक है। या फिर सी पी एस भी होती है। सी पी एस का मतलब होता है यहाँ पे साइकिल्स पर सेकंड, ठीक है। अगर एक वेव को मैं एक वेव साइकिल बोल सकता हूं, तो अगर चालीस वेव पास हो गई मतलब चालीस वेव साइकिल्स पास हो गई है पर सेकंड, तो चालीस साइकिल्स पर सेकंड, ठीक है। या फिर आप सीधे इसको पर सेकंड भी कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, पर सेकंड, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी या तो एफ बोल लो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको वन अपॉइंट टाइम पीरियड भी कहा जाता है, ठीक है। एक वेव साइकिल खत्म करने में जो समय गुजरा, क्या बोला मैंने, एक वेव साइकिल खत्म करने में जो समय गुजरा था उस टाइम को कहा जाएगा not instantaneous time, उसे कहा जाएगा टाइम पीरियड, ठीक है। तो frequency is literally one upon time period, ठीक है। इस लिहाज से पर सेकंड भी इसकी यूनिट बन जाती है, ठीक है। उसके बाद जब लाइट ट्रैवल कर रही है तो ऑब्वियसली उसके पास वेलोसिटी तो है ना, जब लाइट ट्रैवल कर रही है उसके पास वेलोसिटी तो है, ठीक है। तो वेलोसिटी का जो रिलेशन यहां पर बैठने वाला है ना, आपको जरा उस पर ध्यान देना है। मैं आपको सीधे फॉर्मूले के ऊपर लेकर के आता हूं, ठीक है, जरा गौर करिए। Velocity of light in a medium, तो velocity of light in a medium is equal to wavelength in that medium। किसकी वेवलेंथ, लाइट की वेवलेंथ है ना, किसकी वेवलेंथ है, लाइट की वेवलेंथ है। किसकी वेलोसिटी है, लाइट की वेलोसिटी है। किसकी फ्रीक्वेंसी होगी, लाइट की फ्रीक्वेंसी होगी। तो wavelength in that medium into frequency into frequency of light. इस बात पे जरा गौर करना, because frequency of light medium को चेंज करने से चेंज नहीं होती, कतई चेंज नहीं होती। क्या बोला मैंने, अगर आपको फ्रीक्वेंसी चेंज करनी है ना तो आपको सोर्स ऑफ लाइट को चेंज करना पड़ेगा, मीडियम वगैरह चेंज करने से फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है, ठीक है। It's as simple as that. ये वाली बात समझ में आ गई पक्का। तो velocity of light in that in a medium is wavelength in medium into frequency of light in that particular medium. हालांकि मीडियम को चेंज करने से फ्रीक्वेंसी पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। This is the most important formula.
Because refractive index से कनेक्टेड क्वेश्चन कभी कभी यहां घुस जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो velocity of light in a medium is equal to wavelength of light in that particular medium into frequency of light, ठीक है। अब जरा गौर करो, आप जानते हैं सी क्या था? सी का मतलब था velocity of light in vacuum, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा wavelength of light in that particular medium into F. F का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी। ये वाली बात समझ में आ गई है पक्का। अब एक और जरा गौर करना, एक और सिंपल सी बात पे, V का मतलब क्या हो जाएगा, velocity of light in that particular medium. कोई अलग मीडियम है, वैक्यूम नहीं है, because अगर वैक्यूम होता तो वेलोसिटी ऑफ लाइट को तो फिर सी से करेंगे रिप्रेजेंट। अब कोई दूसरा मीडियम है तो वहां पर लाइट की वेलोसिटी क्या है, वी से कर देंगे रिप्रेजेंट। बट क्या वहां पर वेवलेंथ सेम रहने वाली है? नहीं, वेवलेंथ यहां पर चेंज होने वाली है, तो उसको हम कह देंगे लैम्डा डैश। क्या बोल देंगे, लैम्डा डैश। बट जो नया वाला मीडियम आया है, क्या उस मीडियम के अंदर लाइट की फ्रीक्वेंसी चेंज होगी? नहीं चेंज होगी। क्यों? Because frequency जो होती है ना, वो मीडियम वगैरह को चेंज करने से चेंज नहीं होती है। फ्रीक्वेंसी कब चेंज होगी? जब सोर्स को चेंज करेंगे, ठीक है। तो इसको मैं लिख देता हूं कि frequency changes, frequency changes when the source of light is changed. Frequency changes when the source of light is changed. अगर आप सोर्स ऑफ लाइट को चेंज करोगे तभी जाकर के जो फ्रीक्वेंसी है वो चेंज होने वाली है। हालांकि मीडियम को चेंज करने से वेलोसिटी चेंज हो जाएगी ऑब्वियसली, और वेवलेंथ भी चेंज हो जाएगा। क्यों चेंज होगा? देखो, अगर मीडियम डेंसर मीडियम हो गया तो जो वेव है वो उतना लेंथ ट्रैवल नहीं कर पाएगी। मेरे भाई क्या बोला मैंने, अगर मीडियम डेंसर मीडियम हो गया तो जो वेव है वो उतना ज्यादा लेंथ ट्रैवल नहीं कर पाएगी, तो उस वेव की जो लेंथ है वो छोटी हो जाएगी, तो लैम्डा डैश हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको पक्का? तो एक बार जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। कॉपी किताब लेके बैठा करो, नोट करते हुए चला करो, ठीक है। ये वाली बात पूरी क्लियर हो गई है पक्का, श्योर, ठीक है। ये नोट कर लिया, three two one ready go done. चलो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको दिखा रहा हूं कि एग्जैक्टली वो रिलेशन क्या आएगा लैम्डा और लैम्डा डैश के बीच में। लैम्डा और लैम्डा डैश के बीच में रिलेशन क्या आएगा वो आपको बताने वाला हूं। देखो जरा गौर करो, जैसे मान लीजिए कि हमारे पास ना ये कोई डेंसर मीडियम आ गया, मान लीजिए मान लीजिए मान लीजिए कि हमारे पास ये क्या आ गया है, कोई तो भी डेंसर मीडियम आ गया हमारे पास ये, ठीक है। उसके बाद ये लेते हैं इसकी प्रोपोगेशन एक्सिस। लाइट जो है ना वो इस एक्सिस के अबाउट प्रोपोगेट करने वाली, मूव करने वाली, ठीक है। अब उसके बाद जब मैं लाइट को देखूंगा ना यहाँ पे अच्छे से, देखो एक अपन आ, सेट कर देते हैं एक रेंज। बेटा डायग्राम जो बना रहा हूं ना मैं, वो तुम्हारे दिमाग में कॉन्सेप्ट को इतने सही से फिट कर देंगे कि तुमको बाद में समझ में आएगा कि हाँ यार जो हमने पढ़ा था कॉन्सेप्ट उसको सही से विजुअलाइज भी कर लिया था, ठीक है। अब जरा गौर करो क्या होता है। देखो ठीक है, ये वेव आ रही है, ठीक है, बट हुआ क्या पता है, जैसे वेव इसके अंदर गई ना तो ये मीडियम हो गया है डेंसर। ये वाला मीडियम कैसा है, ये वाला जो मीडियम है, this medium is basically a denser medium. तो लाइट रेस एयर से आ रही होंगी, फिर डेंसर, फिर कहाँ चली गई, एयर में, ठीक है, तो वापस चली गई रेयरर में। अब पता है क्या होगा यहाँ पे, जब लाइट रेस अंदर की तरफ आएंगी ना, डेंसर में आएंगी ना, तो उसकी जो वेवलेंथ है वो छोटी हो जाएगी, ठीक है। तो अब उसकी वेवलेंथ जो है वो छोटी हो जाएगी, because denser में वो उतना आराम से ट्रैवल नहीं कर पाएगी ना, तो वेवलेंथ जो है वो छोटी हो जाएगी। जरा गौर करिएगा इस पर अच्छे से। अब यहाँ पर वेवलेंथ हो गई है छोटी, यहाँ पर जो वेवलेंथ है वो हो गई है छोटी, और अब ये आराम से फिर बाहर निकला तो फिर चला गया है रेयरर में, तो अब आराम से मोशन हो गया इसका, ठीक है, it's as simple as that, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलेगा, यहाँ पे क्लियरली क्या विजिबल है कि हाँ भाई सर ने बिल्कुल सही कहा था कि जैसे डेंसर मीडियम में आती है तो वेवलेंथ क्या हो जाती है, कंप्रेस, वेवलेंथ क्या हो जाती है, छोटी, ये बना दिया, ठीक है। अब जरा गौर करना अच्छे से, देखो भाई ये दो क्रस्ट की दूरी या दो ट्रफ की दूरी, ये वेवलेंथ है कहां पे, वैक्यूम या एयर में, ठीक है, तो लैम्डा बोल दिया। यहां पर भी क्या होगा, आ, आ, ये मान लेते हैं, ये भी क्या हो जाएगा, लैम्डा हो जाएगा। लेकिन जब आप इसकी बात करेंगे, यहाँ पे जब आप अंदर की बात करेंगे तो यहां जरा गौर करिए, ये यहां से लेकर के यहां तक की जो दूरी है ना, ये बड़ी ही नाजुक, बड़ी ही छोटी सी दूरी है, इसको हम कह देंगे लैम्डा डैश। क्या बोल देंगे इसको हम, लैम्डा डैश, ठीक है। तो जल्दी इसको एक बार बना लो, जल्दी करो, चलें, ठीक है। ये वाला पूरा फंडा क्लियर हो गया आप लोग को। अब मैं आपको इसका रिलेशन दिखा देता हूं कि इसमें रिलेशन क्या होता है लैम्डा में और लैम्डा डैश में। जल्दी करना बेटा, ध्यान देना, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो भाई, ओ, नाउ देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है velocity of light in vacuum या फ्री स्पेस या air upon velocity of light in that particular medium, ठीक है। चलिए, अब मैंने बताया था कि वेलोसिटी ऑफ लाइट का फॉर्मूला क्या होता है, वेवलेंथ इनटू फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अगर आप वैक्यूम की बात करेंगे तो वेवलेंथ is lambda, ठीक है, एंड फ्रीक्वेंसी is F. अगर लेकिन आप बात करेंगे किसी पर्टिकुलर मीडियम में तो वहां पर वेवलेंथ क्या हो जाता है, लैम्डा डैश, और फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है, एफ के बराबर। तो नाउ यहां से कहानी क्या बन जाएगी कि refractive index is equals to lambda upon lambda dash, जिसके हिसाब से आप सीधे तौर पे ये कह सकते हैं कि lambda dash is equals to lambda upon refractive index. It's as simple as that. Lambda dash is equals to lambda upon refractive index, मतलब किसी भी डेंसर मीडियम में जो वेवलेंथ होगा this is equals to wavelength in vacuum upon नीचे क्या हो जाएगा refractive index. It's as simple as that, ठीक है। इसका जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, बड़ा ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपके सामने आ चुका है। Three two one ready go done. चलें क्लियर, आगे बढ़ते हैं।
ओके, तो ये वाली कहानी आपके लिए पूरी स्पष्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे जो लिखा हुआ था, whenever light goes from one medium to another medium then the frequency of light, frequency change नहीं होती, फेज चेंज नहीं होता, वेलोसिटी बाकायदा चेंज होती है और वेवलेंथ भी चेंज होता है। किस लिहाज से चेंज होता है, किस फॉर्मूले से चेंज होता है, वो ये रहा आपके सामने, ठीक है। चलें ओके, अब जरा आ जाओ यहाँ पे, incident ray, refracted ray and normal all lies in the same plane, वो भी आपको क्लियर कर दिया गया था। अब यहाँ पे जो तीसरा फंडा है ना, this is basically Snell's law, ठीक है। ये जो स्नेल्स लॉ होता है ना, इसके बारे में एक बात आप समझ लीजिए, इसको जरा एक बार ना जरा ध्यान रखना। करंट इलेक्ट्रिसिटी में एक लॉ था, किरचॉफ्स लॉ, ठीक है। तो किरचॉफ्स का जो वोल्टेज लॉ था उसको यूज करते हुए हम सर्किट वगैरह सॉल्व करते थे। किरचॉफ के हेल्प से सर्किट को सॉल्व करने में सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट होता है प्रोसेस का वो ये होता है कि आपको इक्वेशन लिखने का तरीका पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए आपको? इक्वेशन लिखने का तरीका पता होना चाहिए। It's as simple as that, पक्का। अब जरा मेरी बातों पे गौर करिएगा, सेम फंडा यहाँ पे होता है। अगर आपको स्नेल्स लॉ तरीके से अप्लाई करना है तो यहां पर भी आपको इक्वेशन लिखने का फंडा पता होना चाहिए। अब ये इक्वेशन लिखने का तरीका कैसे अप्लाई होता है जरा ध्यान दीजिएगा। स्नेल्स लॉ का एक बड़ा सिंपल सा फंडा होता है। जब आपको स्नेल्स लॉ की इक्वेशन लिखनी है ना, तो बस ये समझ के रखिएगा कि कहां से आ रही है इक्वल टू कहां को जा रही है, कौन, लाइट रेज, ठीक है। कहां से आ रही है, कहां से आ रही हो इक्वल टू कहां को जा रही हो, कहां आ रही हो इक्वल टू कहां को जा रही हो, ठीक है। एक तो ये वाला, अब ये एग्जैक्टली काम कैसे करने वाला है मैं आपको सिखाता हूं, ठीक है। इक्वेशन लिखने का तरीका है बेटा बस, ठीक है। अब जरा गौर करना, जब भी मैं म्यू वन लिखता हूं, ठीक है, तो म्यू वन जो होगा ना वो इंडेक्स होगा फॉर रेयरर मीडियम, और जब भी मैं म्यू टू लिखता हूं तो ये इंडेक्स होगा for the denser medium. It's as simple as that, ठीक है। अब जरा गौर करो कि एग्जैक्टली ये चीज कैसे इंप्लीमेंट होने वाली है इक्वेशन लिखने के तरीके में। जैसे मान लीजिए for example you have this denser medium, you have this denser medium. अब यहाँ पे लाइट रेज आ रही है कुछ इस तरह से, लाइट रेज आके यहाँ पे स्ट्राइक कर गई, तो आपको यहाँ पर प्लॉट करना पड़ेगा एक नॉर्मल। यहाँ पे क्या प्लॉट करना पड़ेगा बेटा, नॉर्मल। अब जैसे लाइट रेज यहां से गुजरेंगी तो लाइट रेज आ रही है from rarer medium to a denser medium, light rays आ रही है from rarer medium to a denser medium. ये क्या है बेटा, ये सब डेंसर मीडियम है, ठीक है। जब लाइट रेज आ रही है रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में, तो अब लाइट रेज कहां बेंड हो जाएंगी, टुवर्ड्स the normal, ठीक है। अब उसके बाद जहां पे स्ट्राइक करी यहां पे हमको प्लॉट करना पड़ेगा एक नॉर्मल, तो यहां पर हमने एक नॉर्मल प्लॉट कर दिया। इसके बाद लाइट रेज निकल जाएंगी यहां पे अवे फ्रॉम the normal, ठीक है। तो लाइट रेज चली गई कुछ इस तरह से। अब जरा गौर करिएगा अच्छे से, देखिए बेटा यहां पर जो एंगल्स बन रहे हैं, ये जो एंगल बन रहा है इसको हम नाम दे देंगे I one, angle of incidence first time, और यहां पर जो एंगल बन रहा है इसको हम नाम दे देंगे R one, angle of refraction for the first time. उसके बाद ये जो एंगल बनेगा इसको हम नाम दे देंगे I two, angle of incidence for the second time, और यहां पर जो एंगल बनेगा इसको हम नाम दे देंगे R two, angle of refraction for the second time, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा, स्नेल्स लॉ हमेशा अप्लाई होता है एट इंटरफेस।
या तो ए बी पे अप्लाई करो या तो सी डी पे अप्लाई करो, ठीक है। अब ए बी पर जब अप्लाई करेंगे ना तो कैसे कार्यक्रम होगा, कहां से आ रही है इक्वल टू कहां को जा रही है, ठीक है। फंडा बस वही है, कहां से आ रही है इक्वल टू कहां को जा रही है। तो लाइट रेस कहां से आ रही है, कौन, लाइट रेस, ठीक है। लाइट रेस कहां से आ रही है, रेयरर मीडियम से। तो रेयरर मीडियम के लिए हम म्यू वन यूज करेंगे, मैं बता चुका था, ठीक है। उसके बाद जहां से आ रही है वहां पे कितना एंगल बन रहा है, यहाँ पे एंगल बन रहा है I one, तो sine of I one equal to कहां को जा रही है, डेंसर मीडियम में जा रही है, तो म्यू टू। उसके बाद जहां जा रही है वहां कितना एंगल बना रही है, तो एंगल बना रही है आर वन, तो साइन ऑफ are one, ठीक है। अब आप चाहें तो यहां से निकाल लीजिए mu two by mu one. जैसे आप निकालेंगे mu two by mu one तो यहां पे आ जाएगा साइन I one upon नीचे आ जाएगा साइन are one, ठीक है। ये आ गया आपके पास ये फंडा, ठीक है। कई लोग उसको ऐसे रट लेते हैं कि mu two by mu one is equal to sine I by sine R, ये हमेशा के लिए नहीं होगा, अगर इंटरफेस में चेंज कर दूंगा तो कहानी पलट जाती है, ठीक है, कहानी चेंज हो जाती है। तो सबसे बेटर क्या है आपके लिए, आपको ऐसा फंडा मत याद रखो, आप बस इस चीज को याद रखो, मतलब आपको ऐसा इक्वेशन मत याद रखो, आप बस इक्वेशन लिखने का तरीका याद रखो, ठीक है। तो वो तरीका क्या है, कहां से आ रही है इक्वल टू कहां को जा रही है। मैंने अभी गेम खेला एबी वाले इंटरफेस पे, अब जरा मैं गेम खेल लेता हूं सीडी वाले इंटरफेस पे। कहां गेम खेल लेता हूं, सीडी वाले इंटरफेस पे। अब कहानी क्या है, कहां से आ रही है इक्वल टू कहां को जा रही है। तो इस बार लाइट रेस कहां से आ रही है, अगर आप सीडी इंटरफेस में चेक करेंगे तो लाइट रेस डेंसर मीडियम से आ रही है। कहां से आ रही है, डेंसर मीडियम से। तो डेंसर मतलब म्यू टू, और यहाँ पे कितना एंगल बन रहा है, तो यहाँ पे एंगल बन रहा है बेटा, यहाँ चेक करो, एंगल बन रहा है आई टू। डेंसर मीडियम में कितना एंगल बन रहा है, आई टू। इक्वल टू कहां जा रही है, रेयरर म्यू वन, और रेयरर में कितना एंगल बन रहा है जरा चेक करो, ये एंगल बन रहा है are to, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन ऑफ are to, क्या हो जाएगा साइन ऑफ are to, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे निकालता हूं mu two by mu one, तो कहानी कैसे हो जाएगी, कहानी हो जाएगी sine of R two upon sine of I two. आया समझ? वहां पे कुछ और था, यहां पे कुछ और था। तो बेटा समझो समझो कहानी, इक्वेशन लिखने का तरीका समझो, ठीक है। अब जैसे अगर मैं दोनों को कंपेयर कर दूंगा, मान लो ये फर्स्ट इक्वेशन थी, मान लो ये सेकंड इक्वेशन थी, तो जैसे मैं कंपेयर कर दूंगा फर्स्ट को और सेकंड को, या इक्वेट कर दूंगा फर्स्ट को और सेकंड को, तो मुझे क्या समझ में आएगा कि अच्छा sine I one by sine R one is equal to क्या हो जाएगा, sine R two by sine I two. क्या आपको इतनी बात चमकी? पक्का भाई साहब, यही तो क्लियर करना था, ठीक है। तो जरा इसको तरीके से नोट कर लीजिएगा, because ये इक्वेशन लिखने का तरीका कहां से आ रही है इक्वल टू कहां को जा रही है, ठीक है। लाइट रे जल्दी करो। चलिए, तो इसको नोट कर लिया होगा आप लोगों ने, ठीक है। इक्वेशन लिखने का तरीका बस वो समझो, कहां से आ रही हो इक्वल टू कहां को जा रही हो, कौन, लाइट रेस, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। चलें क्लियर करते हैं इसको।
अब वही पॉइंट यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है। यहां पे क्या लिखा हुआ है जरा देख लो अच्छे से। The product of refractive index and sine of angle of incidence at a point in a medium is constant, ठीक है। अब ये कांस्टेंट जो ये ऐसा बन रहा है, ये equation, this is what going to matter, ठीक है, यही तो मैटर करेगा। कहाँ से आ रही थी? रेयरर से आ रही थी, तो mu one sine I one equal to कहाँ जा रही होगी? डेंसर में, तो mu two sine I two, it's as simple as that. इस बात का खास ख्याल रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ये इसको कहा जा, इसको कहा जाएगा स्नेल्स लॉ, और ये रहा उसका स्टेटमेंट, ठीक है। पक्का डन, क्लियर, जल्दी इसको नोट करो। बस इक्वेशन लिखने का तरीका समझ गए ना तो इस इस लॉ को आप समझ गए, ठीक है। चलिए अब जरा आ जाते हैं आपके लिए सीधे refraction of light पर बेस्ड एक न्यूमेरिकल के ऊपर। इस न्यूमेरिकल को समझने के लिए ना आपको एक चीज और समझनी पड़ेगी, रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या समझना पड़ेगा? रिलेटिव। अच्छा एक काम करते हैं, ये इसका प्री रिक्विजिट है तो उसको तरीके से यहां पे एक बार कर लेते हैं, Relative refractive index, relative refractive index, ठीक है। अब ये क्या होता है भाई साहब, जरा गौर करिए। जैसे मान लीजिए म्यू ए लिखा है, इसका मतलब इंडेक्स ऑफ मीडियम ए। अगर म्यू बी लिखा है इसका मतलब होता है इंडेक्स ऑफ मीडियम बी। लेकिन अगर इसको डिवाइड कर दिया है तो इसे कहा जाता है रिलेटिव, इसे कहा जाता है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसे कहा जाएगा रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। किसका? ए का। किसके रिस्पेक्ट में? बी के रिस्पेक्ट में। आया समझ के नहीं आया? ठीक है। अगर म्यू ए है इसका मतलब होता है index of A, mu B है इसका मतलब होता है इंडेक्स ऑफ बी। अगर mu A upon mu B है मतलब index of A with respect to B, it's as simple as that, ठीक है। चलिए इस बात को आप समझ गए, पक्का डन। अब जरा इसको क्लियर करते हैं और आपको लेकर के आते हैं सीधे सवाल के ऊपर। सवाल क्या बोलना चाह रहा है जरा देख लो। यहाँ पे गिवन है refractive index of glass and water with respect to air are three by two and four by three respectively। इसका मतलब क्या होता है कि ग्लास का इंडेक्स एयर के रिस्पेक्ट में थ्री बाई टू है और वाटर का इंडेक्स एयर के रिस्पेक्ट में फोर बाई थ्री है। Then what is the refractive index of glass with respect to water? क्या पूछा है? What is the refractive index of glass with respect to water? इस सवाल को जरा आत्मसात कर लो अच्छे से, ठीक है, समझ जाओ सवाल को अच्छे से, नोट कर लिया आप लोगों ने, ठीक है। तो मैं आगे बढ़ूंगा, स्क्रीन चेंज कर दूंगा। ये वाली बात समझ में आ गई, चलो ठीक है। अब इंडेक्स किसका निकालना है? ग्लास का निकालना है विथ रिस्पेक्ट टू वाटर। चलो भाई, जो कुछ गिवन था ना सवाल में उसको हम जरा लिख लेते हैं पहले से ही, ठीक है। तो गिवन तो भाई साहब ये था कि इंडेक्स गिवन था ग्लास का एयर के रिस्पेक्ट में थ्री बाई टू, पहली इक्वेशन। उसके बाद इंडेक्स गिवन था वाटर का एयर के रिस्पेक्ट में फोर बाई थ्री, क्या था? Four by three, cross check कर लो। हाँ जी, फोर बाई थ्री था वाटर का एयर के रिस्पेक्ट में। Then what is the index of glass with respect to water, ठीक है। तो जो चीज फाइंड करनी है वो करना है ग्लास का इंडेक्स वाटर के रिस्पेक्ट में फाइंड आउट, ठीक है। तो जो आपको फाइंड करना है उसमें क्या मिसिंग है, मीडियम तीन है, एयर है, वाटर है और ग्लास है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो एयर है, वाटर है और ग्लास है। तो ग्लास का इंडेक्स पूछा है वाटर के रिस्पेक्ट में, मतलब एयर का बात नहीं की जा रही है, तो एयर को जरा यहां से एलिमिनेट करो, ठीक है। तो now air को अपन कैसे एलिमिनेट करेंगे बताऊं, दोनों इक्वेशंस को ना प्लीज डिवाइड कर दीजिए। क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए पहली वाली इक्वेशन को दूसरी वाली इक्वेशन से, या दूसरी को कर दो पहले से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस डिवाइड करना है, इस बात को ख्याल में रखना, ठीक है। अब डिवाइड करो भाई तो कहानी कैसे बढ़ेगी जरा गौर करो। जैसे आप डिवाइड करोगे ना तो लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगा पता है, index of glass with respect to air. उसके बाद डिवाइड करना है मतलब पलट के मल्टीप्लाई कर दो, कोई दिक्कत थोड़ी है। तो ये हो जाएगा इंडेक्स ऑफ एयर, नीचे आ जाएगा इंडेक्स ऑफ वाटर। जैसे आपने डिवाइड करा इसको, ठीक है, पहली वाली को दूसरी वाली से, तो आ जाएगा थ्री बाई टू इंटू, इसको पलट के मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री बाई फोर। जैसे आप ये करेंगे भाई साहब, जिसको जाना है उसको जाना है, तो अब यहाँ पे ए और ए हमारे बीच अब नहीं रहे, तो जो हमारे बीच अब रहे हैं जरा उनकी बात कर ली जाए तो जी बाई डब्ल्यू मतलब index of glass with respect to water, ये हमारे बीच अभी हमको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और ये वैल्यू क्या आएगी, नाइन बाई एट आ जाएगी, ठीक है। कितनी आ जाएगी, nine by eight, three three जा नाइन, टू फोर जा एट। तो भैया जो रिक्वायर्ड था, ठीक है, वो था ग्लास का इंडेक्स वाटर के रिस्पेक्ट में। तो ग्लास का इंडेक्स वाटर के रिस्पेक्ट में क्या वैल्यू कोट कर रहा है आपके आपके सामने, nine by eight. It's as simple as that. ये रहा इसका पूरा डिटेल्ड सोल्यूशन, ठीक है। ये आपने नोट कर लिया होगा। Three two one ready go done, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। समय कम है तो करना, अदरवाइज तो नोट करते हुए चलना है इसको। ओके, अब इसका आंसर आया नाइन बाई एट, तो नाइन बाई एट तो हमारा option B is going to be the correct option, ठीक है, नाइन बाई एट। चलिए भैया क्लियर करें इसको। अब अब आपको लेकर के आते हैं प्रॉपर अगले वाले टॉपिक के ऊपर, ठीक है। अगला वाला टॉपिक क्या है तुम्हारे पास, refraction of light through a rectangular glass slab, ठीक है। किसी भी रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब में से जब रिफ्रैक्शन होता है ना, तो वहां पे आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव जो होता है वो होता है लेटरल शिफ्ट निकालना है, ठीक है, या फिर लेटरल डिस्प्लेसमेंट निकालना। तो यहाँ पे in this derivation the expression required is for lateral displacement, ठीक है। अब ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, ये आपके पास एक रेफरेंस फिगर देके रखा हुआ है, लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं कि मजा तब आता है जब डायग्राम ना आपके सामने बने, ठीक है। तो एक बार जरा ये डायग्राम देखो कि तुम्हें क्या समझ में आ रहा है, इस पर जरा समय बिताओ और देखो कि तुम क्या फिगर आउट कर पा रहे हो। उसके बाद डायग्राम को मैं करवाता हूं बहुत ही तरीके से, तो जल्दी इसको नोट करना और फिर इसमें आगे बढ़ते हैं। चलें ठीक है फिर, ओके डन। अब जरा इसको मैं करवाता हूं, जरा ध्यान देते हुए चलेगा। लेटरल डिस्प्लेसमेंट निकालना यहां पर प्राइम ऑब्जेक्टिव होता है आपका, ठीक है। चलें ओके, ध्यान दीजिए। मान लीजिए मान लीजिए मान लीजिए कि अपने पास एक ना रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है, ठीक है। हमारे पास एक कायदे से क्या है यहाँ पे <clears throat> rectangular glass slab है। अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर एक लाइट आकर के स्ट्राइक कर रही है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि एक लाइट आकर के ऐसे यहाँ पे स्ट्राइक कर गई, ठीक है। जैसे यहाँ पे लाइट रे स्ट्राइक करेगी तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम प्लॉट करेंगे नॉर्मल। क्या प्लॉट करेंगे बेटा, यहाँ पर हमको प्लॉट करना होता है नॉर्मल। तो ये हमने इसका प्लॉट कर दिया नॉर्मल, ठीक है। अब उसके बाद लाइट रेज जो है ना वो जरा सा बेंड हो जाएंगी towards the normal, because light rays travel करी है फ्रॉम रेयरर टू डेंसर, ठीक है। अच्छा, अगर ये सब बीच में अगर नहीं आता ग्लास स्लैब तो पता है क्या होता, जो ये लाइट रेज थी ना वो निकल जाती कुछ इस तरह। अगर ये ग्लास स्लैब बीच में नहीं आता तो लाइट रेज निकल जाती कुछ इस तरह सीधे, बट लाइट रेज अब क्या होगा, बेंड हो जाएंगी टुवर्ड्स the normal. तो लाइट रेज तरह सा बेंड हो गई टुवर्ड्स the normal और कहानी कुछ यहाँ पे आ गई है, ठीक है। अब यहाँ पे हम वापस से प्लॉट करेंगे नॉर्मल। क्या प्लॉट करेंगे यहाँ पे, नॉर्मल, ठीक है। और अब यहां पे क्या होने वाला है कि अब लाइट रेज जाने वाली है away from the normal. Light rays कहां निकल जाएंगी, लाइट रेज चले जाएंगी इस बार अवे फ्रॉम the normal. तो कहानी कुछ ऐसे बनने वाली है, ध्यान दीजिएगा, जाने दो जाने दो जाने दो, ठीक है। तो हुआ क्या, incident light ray, refracted light ray, और जब बाहर निकलती है ना तो कहा जाता है इसको इमर्जेंट लाइट रे, ठीक है। अब जरा देखिए क्या होता है यहाँ पे, ये जो एंगल बनेगा, बस नामकरण कर दो, बस काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये जो एंगल बनेगा इसको हम नाम दे देते हैं, let's suppose I one first time का इंसिडेंस था। ये जो एंगल बनेगा इसको नाम दे देते हैं हम आर वन, फर्स्ट टाइम का रिफ्रैक्शन था। जब लाइट रे जाकर के यहाँ पे स्ट्राइक करेंगी तो इसको नाम दे देंगे हम आई टू, ये सेकेंड टाइम का इंसिडेंस था। और जब लाइट रे ऐसे एग्जिट ले रही है तो उसको हम नाम दे देंगे are to, ये सेकेंड टाइम का रिफ्रैक्शन था, ठीक है। तो I one हो गया, आर वन हो गया, आई टू हो गया, are to हो गया, ठीक है। अब देख हुआ क्या है, अगर ये ग्लास स्लैब बीच में नहीं आता तो लाइट रेज यहां निकल चुकी होती, और जब ग्लास स्लैब बीच में आ गया तो लाइट रेज यहां चली गई है। तो यहां पर इन दोनों के बीच में ध्यान दीजिएगा, यहां पर इन दोनों के बीच में जो सेपरेशन आ रहा है, उस सेपरेशन यहां देखना, ये ये देखा ये, ठीक है, ये जो हिस्सा आपको नजर आ रहा है ना बेटा, इसे कहा जाता है लेटरल शिफ्ट या लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो क्यों ना मैं इसको नाम दे दूं एक्स के बराबर, ठीक है। तो यहां पर जो एक्स है ना, this x is the lateral, मतलब साइडवेज, ये x है लेटरल डिस्प्लेसमेंट के बराबर। It's as simple as that, ठीक है। अब आपको ये x की तो वैल्यू निकालनी है बेटा। ये जो एंगल आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा ना, इस एंगल को नाम दे दिया जाए रो। क्या नाम दे दिया जाए इसको, रो। और एक बात तो क्लियर है कि I one क्या है, rho rho plus R one के बराबर है, ठीक है। अगर मैं यहां से कभी रो निकालना चाहूंगा, देखो यहां लिख देता हूं, I one जो है वो होगा आर वन प्लस रो के बराबर, ठीक है। अगर मुझे यहां से रो निकालना होगा तो रो हो जाएगा I one minus R one. ध्यान रखना इस बात का, रो क्या हो जाएगा, रो हो जाएगा I one minus का R one. It's as simple as that, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या चीजें होने वाली हैं कैरी आउट, ठीक है। ये जो हिस्सा आपको नजर आ रहा है ना यहाँ पे देखिएगा, यहां पर ये जो हिस्सा है L से लेकर के L dash का, ये दरअसल ग्लास स्लैब की थिकनेस है। ये क्या है, ग्लास स्लैब की थिकनेस है। तो उसको भी लिख देता हूं कि एल एल डैश जो है ना, this is the thickness, this is the thickness of glass slab. अगर ये थिकनेस है तो इसको सिर्फ टी से कर दें रिप्रेजेंट तो भी चल जाएगा, ठीक है, टी से कर देंगे रिप्रेजेंट। इतनी बात समझ में आ गई आप लोग को। अब मैं जो बोल रहा हूं ना उस पर जरा गौर करिएगा। जरा पहले ट्रायंगल को नामकरण तो कर दें, ठीक है, नाम कर दो उसका, इसको नाम दे दो P, इसको नाम दे दो M, इसको नाम दे दो T, नाम दे दो उसको, ठीक है, जो तुम्हारा मन करे। और उसके बाद यहां पे कहानी अभी तो जम रही है, ठीक है। अब क्या करना पड़ेगा, इसको जरा स्ट्रेच कर लेते हैं आगे, ये काम आएगा। क्यों नाम दे दिया इसको अपन ने, चलेगा। अब जरा गौर करो क्या करना पड़ेगा, तुमको निकालना है कि लेटरल शिफ्ट किसके बराबर होगा, बोले तो x की वैल्यू निकालनी है। क्या निकालना है अपने को, x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब जरा गौर करा जाए इसमें, यहाँ पे रो की बात करेंगे और आर वन की बात करेंगे। तो पहले मैं जो बोल रहा हूं ना उसके साथ साथ चलना। एक काम करो, कॉस are one निकाल लो। क्या निकाल लो बेटा, कॉस आर वन। क्या निकाल लो, कॉस आर वन। देखो अगर आप कॉस आर वन निकालते हैं, ठीक है, कॉस आर वन, तो ये क्या हो जाएगा, बेस अपॉन लॉन्गेस्ट साइड। अब ये बेस क्या है पता है, पी क्यू, बेस क्या है पी क्यू, और जो पी से क्यू है वो तो एल एल डैश के बराबर है, मतलब वो थिकनेस के बराबर है। तो बेस अपॉन लॉन्गेस्ट साइड क्या हो जाएगा, पी एम, लॉन्गेस्ट साइड क्या हो जाएगा, पी एम। क्या बोलते हो, पक्का आया समझ, पक्का आ गया। तो जब पी एम यहां से निकाल लोगे तो ये आ जाएगा T upon cos R one. अभी तो ये चीज बस दबा के रख लो एज अ फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, इसको अभी हम यूज करेंगे थोड़ी देर के बाद, ठीक है। ये बन गई इक्वेशन नंबर वन। अब एक काम करो, जैसे कॉस आर वन निकाला वैसे एक काम करो, इस वाले ट्रायंगल में साइन रो निकाल दीजिए। क्या निकाल दीजिए, साइन रो, ठीक है। अब जब यहां पे हम आएंगे निकालने के लिए साइन रो, तो साइन रो कैसे होगा बेटा, निकालो, परपेंडिकुलर अपॉन लॉन्गेस्ट साइड, ठीक है। तो जब आप इस ट्रायंगल की बात करेंगे तो परपेंडिकुलर क्या होगा, एम टी, और एम टी तुम्हारे पास एक्स के बराबर है और एक्स ही तो है लेटरल शिफ्ट, ठीक है। तो परपेंडिकुलर अपॉन लॉन्गेस्ट साइड क्या होगा, वापस से पी एम, ठीक है। तो लॉन्गेस्ट साइड क्या हो जाएगा, पी एम के बराबर। किसके बराबर आ गया, पी एम के बराबर। आपको निकालना था लेटरल शिफ्ट, मतलब एक्स निकालना था, तो एक्स क्या आ गया, पी एम साइन रो के बराबर, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा, P से लेकर के M की जो दूरी है ना वो हम निकाल चुके हैं पहले as T upon cos R one. क्या निकाल चुके हैं, T upon cos R one. उसके बाद बाजू में कौन आ रहा है, साइन रो, बाजू में कौन आ रहा है, साइन रो। और मैंने पहले भी कहा था कि जो रो है ना उसको मैं लिख सकता हूं as I one minus R one, normal angle वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो रो क्या हो जाएगा, I one minus R one, तो यहां भर दीजिएगा इसको एज I one minus का आर वन, ठीक है। तो देयरफॉर सीधी सी बात है कि जो लेटरल शिफ्ट का फॉर्मूला है, जो लेटरल शिफ्ट है एक्स, वो हमारे पास क्या आ गया, टी T का मतलब होता है थिकनेस, तो T sine I one minus R one upon नीचे की तरफ आ जाएगा कॉस आर वन, तो T sine I one minus R one upon cos R one, this is going to be the lateral shift formula. क्या हो गया हमारे पास, ये लेटरल शिफ्ट हो गया। I one are one को भूलना मत, एंगल यहां I one बना था पहले इंटरफेस पे एंट्री वाले पे, और आर वन यहां बना था angle of refraction. It's as simple as that. Arrows का खास ख्याल रखिएगा, ठीक है। ये वाली बात समझ में आ गई तो जल्दी इसको नोट कर लो, कॉपी किताब लेके बैठा करो, समय कम है तो स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी करना। Three two one ready go done. हो गया होगा पक्का, लिख लिया होगा। चले अब जरा ऐसे क्लियर किया जाए, सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट जो था आपका वो करवा दिया गया है आपको as far as refraction of light is concern, ठीक है। चलिए आपका काम अब ये बनता है कि refraction of light के आज के लेक्चर के, अभी के लेक्चर के जितने भी आपने नोट्स प्रिपेयर करे होंगे इस लेक्चर के, उसको तरीके से एक बार वापस से गो थ्रू हो जाना। फॉर्मूले की शीट तो बना के चलना ही है, उसमें कोई दो राय नहीं है, बस इस बात को अच्छे से फॉलो कर लीजिएगा। आपका रिफ्लेक्शन मैं पहले ही करवा चुका था, रिफ्रैक्शन आज हो गया। इसके साथ जुड़े हुए जो टॉपिक्स थे जैसे कि सर रियल डेप्थ क्या होगा, अपैरेंट डेप्थ क्या होगा, उसके बाद टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में क्रिटिकल एंगल क्या होगा, इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स क्या होंगे, वो आपको मिलेगा अगले वाले लेक्चर के अंदर, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन का पूरा बेसिक आपका सेट कर दिया है, स्नेल्स लॉ के आगे बढ़ गए थे, यहाँ पे हमने कर लिया था लेटरल शिफ्ट वाला फंडा, ठीक है। इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा और फिर आपसे मिलते हैं अगले वाली क्लास के अंदर। चलिए okay, thank you so much.